प्रणाप आज 14 नवंबर है और आज पंडे जवाहार लाल नहरुजी का जन्म दिन है वह अमारे देश के पहले प्रधान मंत्री थे और उन्हें बच्चों से बहुत लगाव था इसलिए हम इस दिन को बाल दिवस के रूप में मनाते हैं एक बच्चे होने के नाते मुझे लगता है कि देश की बहतरी के लिए कुछ बदलाव लाना बेहत ज़री है अगर मैं इस देश की प्रधान मंत्री होती तो मैं निष्ठा पूर्वक अपना काम करती और देश की तरक्की के लिए प्रयास करती देश में बदलाव लाने के लिए सबसे पहले मैं अपने देश का एक मजबूत और स्वाविमानी राष्टर बनाने के लिए अपने स्थर पर सर्वशेष्ट प्रयास करती दूसी चीज जो मैं करती वह है सबसे गरीब और निम्नस्तर लोगों का पूरा ध्यान मैं गाउं और दुर्दराज इलाकों में रहने वालों के लिए बिजली पानी शिक्षा आधी जैसे आवर्शिक वस्तूओं का पूर्ती करने का प्रयास करती क्योंकि भारत को गाउं का देश कहा जाता है इसलिए भारत की उन्नती के लिए गाउं की उन्नती करना विरजली है तिसी चीज है शिक्षा मैं अपने देश के हर एक नागरिक को शिक्षित करना चाती हूँ इसलिए मैं गरीग घर की लड़कियां और निमनस्तर लोगों के लिए मुफ्त शिक्षा प्रदार करेंगी जिससे गरीग घर के बच्चे स्कूल और कॉलेज आ सके और अपने शिक्षा का पूरा लाब उठा सके चौथी बात जो मैं पूर्ण ध्यान के योग्य है वह है रोजगारी मैं कृशी उद्योग लगू उत्पादन खनन जैसे आदी महत्व पूर्ण और उत्पादव शेत्रों का भी ध्यान रखूंगी लोगों को आत्म निर्भर बनाने के लिए प्रशिक्षन के इंद्र स्थापन करूंगी जहां वे अपने रूची के विशय उपर प्रशिक्षन ले सके समाज में कई तरह की बुराहिया देखने को मृतिया जैसे आतंगवार, सांप्रदाइक्ता, नशीरी दवाओं का सेबन, नारियों के प्रति अत्याचार, भ्रश्टाचार, आदी जैसे बुराहियों को जड़ से उखाड़ने के लिए मैं थोस कदम उठाऊंगी मैं चाहती हूँ कि सभी भारतवासी और सभ्यता संस्कृती और आत्मगवरफ के प्रति शद्धा की भावना रखें मैं यहाँ भी चाहूंगी कि मेरे देश धन धान्य ज्यान विज्यान में पूर्ण सम्रुद्ध हो उमीद है मैंने अपने नए भारत के लिए जो सपना देखा है वह मैं पूर्ण करने के लिए मेरे भारतवासी मेरे पूर सही होते जय है जय भारत धन्यवाद